Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे FanCode ECS T10 ROME की, जो कि मैच होगा यहाँ से रोम बांग्ला मॉर्निंग संघ वर्सेस रोमा सीसी के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से पौंडुचेरी मेंस टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे, साथ ही में आपको मिल जाएंगे यहाँ से बुखातीर टी टेन के वीडियो। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में यहाँ से Telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच पहली मैच यहाँ से छः बजे और दूसरी मैच यहाँ से आठ बजे रोमा क्रिकेट ग्राउंड रोम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, रन्स बनते हैं। एवरेज स्कोर की बात करूँ तो 100 से 120 रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। बाकी ज़्यादातर यहाँ से पहले बैटिंग करने वाली टीम को ज़्यादा एडवांटेज मिलता है। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करूँ तो अभी तक अस्सी परसेंटेज मैच यहाँ से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना ही पसंद कर सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम RBMS। तो इससे पहले एक बात आपको जरूर याद रखना है कि बैटिंग ऑर्डर जो यहाँ पर मैंशन किया है वो तो ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि ये टी टेन है और टी टेन में हमेशा बदलाव वगैरह होते रहते हैं। ओपनिंग की बात की जाए तो ऐसे अहमद अनीक और यहाँ से शरीफ एम एम शरीफ एस एम सयान दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। अहमद अनीक काफ़ी अच्छे प्लेयर्स हैं, ऐसे एज अ प्लेयर के साथ इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के तौर पर भी ट्राई कर सकते हो। ग्यारह मैच के अंदर दो सौ पैंसठ रन है, करीबन सत्ताईस के एवरेज के साथ में बीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए बारह विकेट्स भी निकाले। तो हर एक मैच के अंदर ओपनिंग करेंगे या फिर ऊपर से बैटिंग करेंगे, टॉप ऑर्डर में बैटिंग के लिए आएंगे, साथ ही में दो ओवर्स पूरी करवाएंगे। विकेट टेकिंग कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है, यहाँ से हर एक मैच के अंदर एक दो विकेट निकाल सकते हैं। तो अनिक आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए, इवन कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर भी आप इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी शरीफ एस एम सैयान की बात करें तो चौदह मैच के अंदर करीबन सैंतालीस के एवरेज से पाँच सौ सोलह रन किए हुए और पांच विकेट निकाले हुए, ग्यारह पॉइंट पाँच ओवर्स की गेंदबाजी करते हो। तो हर एक मैच के अंदर ही आपको लगभग एक दो ओवर्स करते हुए नजर आएंगे। तो बॉलिंग से ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं है, लेकिन बैटिंग ताबड़तोड़ कर सकते हैं। तो एज अ प्लेयर ऐसे शरीफ एस एम रैयान हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। और बात करें ऐसे अहमद रजीब की, तो इनको डिफरेंशियल में आप लोग ट्राई कर सकते हो। पंद्रह मैच के अंदर करीबन पंद्रह के एवरेज से एक सौ छिहत्तर रन है, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट भी निकाले। ज़्यादातर गेंदबाजी करते नहीं, लेकिन जब भी गेंदबाजी करते हैं तब एक आधी विकेट जरूर निकालते हुए नजर आएंगे। तो ऐसे रजीब को जरूर एज अ डिफरेंशियल आप लोग ट्राई कर सकते हो। बाकी भौनिक चंद्र विकास थोड़े से ओके ओके पिक रहेंगे, इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। चौधरी सोहेल अहमद को आपको इनको भी ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है, स्मॉल लीग के लिए थोड़े से रिस्की रहेंगे। कादिर अब्दुल ज़्यादातर गेंदबाजी करते नहीं है और बैटिंग से भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे सकते हैं। हालांकि तीन ही तीन ही ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर तीन विकेट मिली हुई तो I think शायद अगली मैच के अंदर एक या दो ओवर्स करते हुए नजर आ सकते हैं। तो इन्होंने कादिर अब्दुल को आपको एज अ डिफरेंशियल आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हो अपनी टीम के अंदर। बाकी रैयान सैद सैदुर की बात करो तो एक पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए विकेट उनको मिली नहीं, तो ये थोड़े से ग्रैंड लीग वगैरह में आपको ट्राई करना है, स्मॉल लीग के लिए रिस्की रहेंगे। हालांकि यहाँ से अख्तरुज़मान भुइया को आप जरूर ट्राई करिएगा। दो मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकाली, तो I think शायद आगे आपको एक दो ओवर्स करता हुआ नजर आ सकता है। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ ही ऐसे राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करते हुए नजर आएगा। बाकी रिफत इस्लाम ने दो मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी की, एक विकेट निकाले। देखो दोनों का ही परफॉर्मेंस यहाँ से सेम है, तो दोनों में से किसी एक बॉलर्स को तो हम लोग जरूर लेके जाएंगे। बाकी ये दोनों हमारी टीम के अंदर रहने चाहिए। हुसैन मोहम्मद बिलाल भुइया की बात करें तो as a player very important pick रहेंगे। चार मैच चार मैच खेला है जहाँ पर आठ ओवर्स की गेंदबाजी, चार विकेट निकाले। हर एक मैच के अंदर ऐसे पूरी ओवर्स करेगा, प्लस एक दो ओवर्स करते हुए आपको एक दो विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी ऐसे डेथ ओवर्स वगैरह में भी गेंदबाजी के लिए आ सकता है। सेम सिचुएशन यहाँ से मंसूर मोजम्मिल की, जिन्होंने एक ही मैच खेला है जहाँ पर दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, तीन विकेट निकाले थे। ये भाई साहब भी यहाँ से राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है, तो इन दोनों में से कोई भी एक आपको यहाँ से डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करता हुआ नजर आएगा। तो एज अ प्लेयर मैं तो यहाँ से दोनों को ही लेके जाने वाला हूँ। बेंच की बात की जाए तो बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टैट्स में आपको टेलीग्राम में पहुंचा दूंगा। जल्दी से जाके आपको Telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि अपडेट वगैरह आपको वहीं पर दी जाती है ताकि आपको आसानी रहे वहाँ पर चेंजेस वगैरह करने की। तो अभी के लिए बात करते हैं हम लोग यहाँ से टीम आर एम सी की, तो इनकी बैटिंग लाइनअप काफ़ी मजबूत है। तो I think शायद आर एम सी अगर पहले बैटिंग करवाती तो एक अच्छा और एक बड़ा स्कोर आपको बनता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि बैटिंग लाइन इनके काफ़ी तगड़ी है। ओपनिंग की बात की जाए तो ऐसे चनाका लोकुकोरुपु और यहाँ से डिनीडू मरागे दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। यहाँ से बात करें चनाका लुकुपुरुकुरुपु की तो उनचालीस मैच खेले, टी ट्वेंटी खेले, टी टेन इससे पहले खेले नहीं, तो वहाँ पर तेईस की वजह से सात सौ छत्तीस रन है, तीस विकेट निकाले उन्होंने एक सौ चार पॉइंट पाँच ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। हर एक मैच के अंदर दो ओवर्स पूरी करवाएगा, प्लस टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाता हुआ नजर आएगा ऐसे चनाका लोको कुरुपु। तो एज अ प्लेयर यहाँ से लोको कुरुपु वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हमारे लिए। As a captain vice captainship के तौर पर भी एक अच्छी चॉइस है। सेम सिचुएशन ऐसे डिनोडू मरागे, जो कि पंद्रह मैच के अंदर ये ये भाई साहब ने ये कारनामा टी ट्वेंटी में किया हुआ है। तो पंद्रह मैच के अंदर करीबन छब्बीस के एवरेज से ऐसे तीन सौ तिरसठ रन है, साथ में तीस ओवर की गेंदबाजी करते हुए उन्नीस विकेट निकाले। तो ये दोनों ही एज अ प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इवन यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस रहने वाले हैं, क्योंकि बैटिंग के साथ साथ यहाँ से ओवर्स वगैरह में आपको बहुत बड़ा एडवांटेज दे सकते हैं। देहराम सैनवी रत्ने की बात करें तो पंद्रह मैच के अंदर करीबन तेईस की एवरेज से एक सौ इक्यासी रन किए हुए हैं। बाकी लेफ्ट हैंडेड बैटिंग भी करवा लेते लेकिन इनके बॉलिंग से कई बार भी आंकड़े मिले नहीं, तो बॉलिंग से कोई उम्मीद नहीं करेंगे, लेकिन बैटिंग आपको ठीक ठाक करते हुए नजर आ सकते हैं। तो इनको एज अ प्लेयर आप लोग जरूर ट्राई करिएगा। बाकी समीरा कुरुप्पू की बात करें तो as a player very important pick रहने वाले हैं। पांच मैच के अंदर छह ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए तीन विकेट निकाली, प्लस यहाँ से करीबन इक्कीस की एवरेज से तिरसठ रन भी किए। तो बैटिंग से बॉलिंग से अच्छा कर सकता है, तो कुरुप्पू को आप एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करिएगा। बाकी प्रबंध एकनेलो एकनेली गोड़ा की बात करो चौदह मैच के अंदर ग्यारह विकेट और तेईस की वजह से दो सौ सड़सठ रन, तो ये तो एज ए प्लेयर आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। बाकी सुजीत जिला गोड़ा की बात करें तो इनको आपको डिफरेंशियल में ट्राई करना है। स्मॉल लीग के लिए थोड़े बहुत डिफरेंशियल थोड़े से रिस्की हो सकते हैं, लेकिन एज अ प्लेयर आप लोग यहाँ से रिस्की खेलते हो तो इनको जरूर ट्राई कर सकते हो। बाकी पृथ्वी समारांगे वेरी इंपॉर्टेंट पिक आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। हो सकता है ऊपर से यानी कि ओपन वगैरह भी करवा सकते हैं या फिर एक से तीन में भी खेल सकते हैं। इवन ओवर्स तो ज़्यादातर करवाते नहीं लेकिन छः ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए छः विकेट निकाली, तो इनको आपको एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करना है पृथ्वी समारांगे के हो। बाकी कृष्ण कुलू गमागे ने पाँच मैच के अंदर तीन विकेट निकाले आठ पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, एज अ प्लेयर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी आकाश वडुआ वडुआ वलागे आपकी टीम के अंदर डेफिनेटली रहना चाहिए। इक्कीस मैच के अंदर पचपन ओवर्स की गेंदबाजी और यहाँ से इक्कीस विकेट निकाले। Left hand left arm orthodox गेंदबाजी और करीबन चौदह के एवरेज से ऐसे 105 रन भी किए। तो एज अ प्लेयर यहाँ से आकाश वडुआ वलागे हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले। प्लस यहाँ से ये दोनों बॉलर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये तो टीम थोड़ी सी मजबूत लग रही है। रनिल ओमाथांगे की बात करें तो दो मैच के अंदर चार ओवर्स की गेंदबाजी चार विकेट और यहाँ से थक्सीला कोला कोराले ने आठ मैच के अंदर सोलह ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए आठ विकेट निकाले। तो दोनों का परफॉर्मेंस सेम है, दोनों ही एज अ प्लेयर आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। बेंच की बात की जाए तो ऐसे बेंच से अगर कोई खेलता है तो इनके स्टेट्स में आपको टेलीग्राम में पहुंचा दूंगा ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की, तो जल्दी से जाके आपको Telegram channel को ज्वाइन कर लेना। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात की जाए तो ऐसे रिल्ला गोड़ा को मैं लेके जा रहा हूँ। ऑप्शंस आपको एक बार वीडियो एक बार अच्छे से देख लेना पड़ेगा, कुछ चेंजेस करना चाहो तो। बाकी बैटिंग सेक्शन में ऐसे पी एकनेला एकनेली घोड़ा, यहाँ से एस एस एम रैयन और यहाँ से सी लोकुकु कुरुपू को मैंने लिया है। देखो दोनों का ही सिलेक्शन काफ़ी कम है, तो आप अगर सेफ जाना चाहो तो अपने अपने अकॉर्डिंग भी चेंजेस कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे डी मरागे, ऐसे पी समारागे और ऐसे ए वडुआ वलागे को मैंने लिया हुआ है। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करते हैं टी कोराले, ए अनिक, यहाँ से एच बिलाल भुइया और ऐसे एम मुजम्मिल को मैंने पिक किया हुआ। तो अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रह सकती है हमारी कि कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ से डी मरागे को मैंने कैप्टनशिप दी हुई है, वाइस कैप्टन यहाँ से ए अनिक को दी गई है। देखो ऑप्शंस की बात करो तो ऐसे लोको कुरुपु एक अच्छी चॉइस है, as a captain vice captain आप लोग इनको आप कर सकते हो, इनको कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के तौर पर ट्राई कर सकते हो। एकने गोड़ा एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं आपके लिए। आ, बाकी बॉलर्स से अगर किसी को करना चाहो तो ऐसे बिलाल भुइया और ऐसे कोराल एक अच्छी चॉइस बन सकती है। देखो ऑप्शंस बहुत सारे मैंने आपको वीडियो के अंदर दिए हुए हैं, तो एक बार वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा कुछ चेंजेस वगैरह करके, क्योंकि यही मैचेस होती है जिनके आपको ग्रैंड लीग वगैरह खेलने के और ग्रैंड लीग वगैरह जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि ये पूरी नई टीम होती है और इनकी जानकारी भी ज़्यादातर पब्लिक के पास होती नहीं है, तो उसका बेनिफिट आप अच्छे से उठा सकते हो इस मैच का।
तो मेरी टीम अभी के लिए कुछ इस तरह से रहेगी, लेकिन याद रहिए डेमो टीम में फाइनल टीम आपको मिलेगी। टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको जो मिलेगा वो टेलीग्राम में ही मिलेगा। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर लेना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।